Welcome back again बेटा। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी क्लास सेवन science की वर्कशीट है ये आपकी। इसमें हमने पढ़ना है ऑब्जेक्ट रेस्ट में कब होता है बेटा, मोशन में कब होता है। अब उसने क्या बोला, make a list of things you see around. आपको अपने अराउंड जो जो चीज़ें दिख रही हैं उनकी क्या बनानी है, लिस्ट। तो बेटा लिस्ट बनाते हैं सबसे पहले। ये देखो ट्री हो गया, काइट हो गई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मान लो क्या हो गया, टेबल, यहाँ क्या हो गया, चेयर, ठीक है। उसके बाद जो हमें हमें दिखता है, जो हमारे आसपास है, बैग, ठीक है, काउ, ठीक है। उसके बाद बटरफ्लाई, पेन, पेंसिल, जो भी आपको दिख रहा है बेटा आप उन सारी चीज़ों को लिख सकते हो, ठीक है। कार, ठीक है। उसके बाद अगर जो चीज़ें आपको दिख रहा है कि ये हमारे सामने है, टेबल, चेयर, पेन, ठीक है, बाइक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिख सकते हो जो भी हमारे आसपास सराउंडिंग में है, जो हमें दिख रहा है, तो यहाँ पे लिख सकते हो ब्रिक्स, जो भी हमें आसपास दिख रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसने बोला which of these are moving and which are of rest. अब आपको इनमें से बताना है कौन सा मूविंग है और कौन सा रेस्ट पे है। अगर मैं बात करूं बेटा ट्री एंड काइट, ट्री क्या है, स्टेबल है, एक जगह खड़ा है, तो ये क्या हो गया मेरा यहाँ पे रेस्ट, ये क्या हो गया मूविंग। मैं आपको लिख रही हूँ साथ के साथ में टेबल, टेबल हमेशा किस पे होती है, रेस्ट। चेयर एक जगह पे रखी है, चेयर, चेयर अपने आप से तो नहीं चलती ना। काउ, काउ चलती है, मूव करती है, तो ये क्या आ गया मोशन में। बैग एक जगह रहता है तो क्या आ गया रेस्ट। बटरफ्लाई भी क्या आएगी मूविंग, ये आपका रेस्ट, ये आपका रेस्ट। जब कार आपको चलानी है तभी चलेगी, वैसे तो नहीं चली, तो कभी ये मोशन में होगी कभी ये रेस्ट में होगी। इसी तरीके से ये कभी मोशन में कभी रेस्ट में, लेकिन ब्रिक्स हमेशा कैसी होंगी बेटा, रेस्ट में। ओके, तो बेटा ये थी आज की वर्कशीट, ठीक है। इसके अलावा हमने यहाँ पे कुछ नहीं करना। आप देखो इसने बोला how did you decide whether an object is motion और रेस्ट एट रेस्ट। आप कैसे बताओगे कि मोशन में है या रेस्ट में। You might have notice that kite is not at the same place, कभी भी वो सेम प्लेस पे नहीं रहती। After some times while the tree is at the same place, लेकिन कुछ टाइम बाद वो वैसे ही रहता है। On the basis you may have decide whether an object is at rest और मोशन। आपको बताना है कि ये रेस्ट में है या मोशन में। तो इसके बेसिस पे ध्यान से देखो बेटा, कार और बाइक यहाँ से वहाँ जा सकती हैं जब आप उनको चलाओगे, तो इनके लिए हम अभी ये नहीं कह सकते it is in rest और मोशन, लेकिन जब वो चलेंगी तो डेफिनेटली ये किस में होंगी, मोशन में होंगी। ओके, तो बेटा ये थी आपकी worksheet number two. I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe. Thank you so much.